हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एसएससी इंटर लेवल भर्ती। जी हां, बारहवीं पास के लिए कुल आठ सौ तिरसठ पदों पर नई वैकेंसी का आगाज हो चुका है, जिसमें 35 वर्ष और 38 वर्ष महिला पुरुष के लिए अलग अलग आयु सीमा रखी गई है। डिस्कस करेंगे संपूर्ण जानकारी के पास जान बारे में, बने रहें वीडियो के एंड तक। सबसे पहले डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। If you talk about important dates, आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन वेगिन जो हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो 11 जुलाई 2024 से फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और 10 अगस्त 2024 इसके लिए फॉर्म फिलअप करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है और 13 अगस्त 2024 तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। फोटो और सिग्नेचर को आप तीन दिन अतिरिक्त समय दिया गया अपलोड करने के लिए। 16 अगस्त 2024 तक फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। अगर फॉर्म में कोई करेक्शन है तो 18 से लेकर के 20 अगस्त तक आप करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे ही एग्जाम डेट कोई फिक्स आएगा या एडमिट कार्ड रिलेटेड जानकारी निकल के सामने आएगी, आपको हम वीडियो के माध्यम से उसमें भी सूचित कर देंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो आप देख सकते हैं जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिकल वीक सेक्शन अर्थात ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं एससी एसटी के लिए पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप online debit card, credit card, net banking के मोड से भी कर सकते हैं। Yes, we are talking about Jharkhand staff selection commission JSSC Jharkhand intermediate level recruitment 2023 JIS CKHT CCE 2024-25 से रिलेटेड जानकारी के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ने के लिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं या W W W dot sarkari result dot com पर भी जा कर के आप वहाँ से भी पूरा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन आपको यह सलाह दी जाती है कि आप एक बार फुल नोटिफिकेशन जरूर पढ़ लें। J S S C J I S C K T C C E inter level exam notification 2023-24 के एज लिमिट की बात करें तो जो न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित की गई है वह अट्ठारह वर्ष एक अगस्त 2023 से इसके आयु की गणना की जाएगी और अधिकतम आयु सीमा पुरुष वर्ग के लिए 35 वर्ष जबकि महिला वर्ग के लिए 38 वर्ष निर्धारित की गई है। झारखंड के मूल निवासी लोगों को एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। Jharkhand intermediate level exam 2024 से वैकेंसी रिलेटेड जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दें तो आप देख सकते हैं कि टोटल आठ सौ तिरसठ पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें Jharkhand SSC combined intermediate level examination 2023 के कुल पदों की संख्या आठ सौ तिरसठ है। एलिजिबिलिटी डिटेल्स की बात करें तो ten plus two intermediate exam in any recognise board in India, Bharat के किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास बारहवीं की डिग्री होनी चाहिए।
इसके अलावा अगर आप और अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या कोई मन में जानकारी कंफर्म नहीं हो पा रही है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी हमसे पूछ सकते हैं या ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करके आप वहां से संपूर्ण जानकारी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन फुल डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करके उनके उन्हें भी इसकी जानकारी दें। आगे डिस्कस कर लेते हैं टोटल वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि JSSC intermediate level ten plus two level examination 2023 category wise vacancy details की बात करें तो LDC urban development and housing department में कुल छियानवे पद निर्धारित किए गए हैं। पदों की संख्या क्लियरली बता रहे हैं, आप देख सकते हैं हमने अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए अलग अलग पदों का निर्धारण किया हुआ है, उसमें दिखाया है, ऐसे ऐसे हमने कैटेगरी वाइज कर दिया है। ठीक इसी प्रकार से आपको दो सौ छप्पन पद जो है ldc के ही हैं, स्टेनोग्राफर के भी 27 पोस्ट निर्धारित किए गए हैं, जबकि labour employment training and skill development department में सतहत्तर पद हैं। अलग अलग पदों की संख्या आप देख सकते हैं, रिजर्व कैटेगरी, रिजर्व कैटेगरी सबके बारे में दिया गया है। LDC department of mines and geology, इसमें कुल तिरालीस पदों की संख्या निर्धारित की गई है, जबकि directorate under mines and geology department की बात करें तो जियोलॉजी डिपार्टमेंट में भी कुल 22 पद सृजित किए गए हैं। इसके अलावा और अधिक पदों की संख्या के लिए आप पूरा नोटिफिकेशन देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं technical education under higher and technic technical education की, तो इसमें भी आप देख सकते हैं अलग अलग पदों की संख्या निर्धारित की गई है। Department of labour employment training and skill development की बात करें तो इसमें भी अलग अलग पदों की संख्या निर्धारित की गई है, चौंसठ पद हैं, जिसमें अनरिजर्व तैंतीस पद रखे गए हैं। इस तरह से आप देखें तो यहाँ पर अधिक पदों की संख्या अनरिजर्व कर दी गई है झारखंड में। Labour commissioner Jharkhand under the department of labour employment training and skill development की बात करें, उसके अलावा regional officer under the control of labour commissioner Jharkhand under the department of labour employment training and skill development पायस में भी सोलह पद निर्धारित किए गए हैं, जबकि regional office offices industrial training institute under the department of labour employment training and skill development कौशल विकास में भी आप देख सकते हैं कुल एक सौ पचासी पदों का सृजन किया गया है। इसी प्रकार हमने संपूर्ण जानकारी आपके सामने रख दिया है, लेकिन अगर आपके मन में किसी प्रकार की कोई शंका है तो आप एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ें या आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी अपने कन्फ्यूजन्स को दूर कर सकते हैं। रीजनल ऑफिस, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ये स्किल डेवलपमेंट, ये मैंने आपको बता दिया। टोटल अट्ठारह पदों की संख्या, माफ़ करेंगे, पचहत्तर, अड़तालीस, अट्ठारह, पाँच, ग्यारह, अट्ठारह, total one hundred eighty plus post हो रहे हैं। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हैं कि how to fill Jharkhand intermediate level recruitment form two thousand twenty three twenty four, तो इसके लिए आपको मैंने नोटिफिकेशन के अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जानकारी दे दिया है, वहां से आप जा कर के देख सकते हैं कि Jharkhand staff selection commission J S S C R release Jharkhand intermediate level examination का फॉर्म कैसे फिलअप करना है, इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
और किसी प्रकार की मन में कोई शंका है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स के जरिए भी हमसे पूछ सकते हैं, या स्क्रीन पर हमारा नंबर मिल जाएगा, या आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा फ़ोन नंबर मिल जाएगा, वहाँ से भी पूछ सकते हैं। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा। Till then good bye, thank you.